हेलो फ्रेंड, मैं S N Prajapati SMV Knowledge Point के इस वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड, जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पर एक्सरसाइज 3.2 का क्वेश्चन नंबर 21 और 22। तो फ्रेंड, यहाँ पर जो क्वेश्चन नंबर 21 और 22 को सॉल्व करने के लिए जो दिया हुआ है, तो यहाँ पर कुल पांच Avyuh दिए हुए हैं, यक्स, वाई, जेड, डब्लू और पी। इस तरह से कुल पांच Avyuh दिए हुए हैं और इनके आर्डर दिया हुआ है। टू क्रॉस एन का यक्स है, थ्री क्रॉस के का वाई है और जेड का जो आर्डर है वह टू क्रॉस पी, डब्लू का एन क्रॉस थ्री और जो Matrix पी है उसका आर्डर पी क्रॉस के का है। तो पहला जो इसमें ट्वेंटी वन है वह कह रहे हैं कि P Y plus W Y के परिभाषित होने के लिए एन के पी पर क्या प्रतिबंध होगा। तो फ्रेंड, यहाँ पर जरा देखें, पी वाई और डब्लू वाई इसको परिभाषित होना है। तो देखेंगे यहाँ पर होना क्या चाहिए, जो P, देखें यहाँ पर P है, ये क्या है, Y, इन दोनों का आपस में इंटू है। तो सबसे पहले P का आर्डर जरा देखें, P का आर्डर जो है P cross K है, इसका आर्डर P cross K है और जो Y का आर्डर है वह थ्री क्रॉस के है, थ्री क्रॉस के है। तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जो K है ये दोनों आपस में बराबर होने चाहिए, यानी पहले में स्तंभों की संख्या दूसरे में पंक्तियों की संख्या के बराबर, यानी k बराबर थ्री होना चाहिए यहाँ पर, यानी यहाँ पर k equal to three आना चाहिए। और फ्रेंड, दूसरा जो Matrix दिया हुआ है यहाँ पर डब्ल्यू वाई, देखेंगे W और Y का इंटू तभी हो पाएगा जबकि W का ऑर्डर देखेंगे यहाँ पर एन क्रॉस थ्री दिया हुआ है और Y का जो ऑर्डर है यहाँ से देखेंगे थ्री क्रॉस के, थ्री क्रॉस के दिया हुआ है। तो यहाँ पर ये थ्री थ्री तो बराबर हो गया, यानी पहले में स्तंभों की संख्या दूसरे में पंक्तियों की संख्या के बराबर है। तो इस तरह से यह यन, यह जो यन है और के, तो इस तरह से जो नया Matrix बनेगा उसका जो आर्डर होगा वह होगा यन क्रॉस के, यानी यहाँ से यह जो Matrix बनेगा, मान लिया कि इसका गुणा करने पर यह आता है Matrix बी, तो इसका जो आर्डर बनेगा वो यह बनेगा यन क्रॉस के, और यहाँ पर ये जो गुणा करने के बाद जो Matrix आता है वह मान लिया कि बनता है ए, तो इसका जो आर्डर आएगा वह पी क्रॉस के आएगा, यानी इसका आर्डर कितना आएगा, पी क्रॉस के आएगा। तो फ्रेंड, अब यहाँ पर ये क्या है, आपस में दोनों जुड़े हुए हैं, यानी देखेंगे इस तरह से, यहाँ पर जरा देखें, यह है ए, ए का आर्डर है पी क्रॉस के और यह प्लस हुआ है, जुड़ा हुआ है बी के साथ, और इसका ऑर्डर है एन क्रॉस के। तो के के बराबर यानी पी बराबर एन होना चाहिए तभी, क्योंकि दोनों Matrix को तभी जोड़ पाएंगे या घटा पाएंगे जबकि दोनों का ऑर्डर समान होना चाहिए। तो this implies यहाँ पर p equal to N. तो फ्रेंड यहाँ से एक कंडीशन मिला, देखेंगे एक कंडीशन तो यहाँ से मिला था कि k equal to three होना चाहिए, एक कंडीशन यहाँ से मिला कि p equal to N. तो फ्रेंड यही दोनों कंडीशन यहाँ पर शामिल होंगे। तो इस तरह से अब ऑप्शन देखेंगे तो ऑप्शन पहले वाले में ही दिख रहा है कि k equal to three और p equal to N, और बाकी, बाकी में इस तरह का कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है। तो फ्रेंड यहाँ पर जो 21 का ऑप्शन जो करेक्ट होगा वह ए करेक्ट होगा। फ्रेंड एक बार इसको फिर से समझिए, देखिए यहाँ पर पी वाई है, यहाँ पर डब्ल्यू वाई है। तो पी वाई तो यानी पी का वाई के साथ इंटू है, तो पी का ऑर्डर है पी क्रॉस के और वाई का जो ऑर्डर है वह थ्री क्रॉस के। तो देखेंगे यहाँ पर दोनों Matrix का इंटू कब होगा, जबकि पहले Matrix में नंबर ऑफ कॉलम्स दूसरे Matrix में नंबर ऑफ रोज के इक्वल हो, यानी के इक्वल टू थ्री, तो के इक्वल टू थ्री हो गया। अब कहा गया कि अगर इन दोनों को इंटू करने पर एक नया Matrix ए बनता है तो इसका ऑर्डर क्या होगा, तो इसका ऑर्डर पी क्रॉस के हो जाएगा। अब ठीक इसी तरह से कह रहे हैं कि डब्लू और वाई, तो Matrix डब्लू और वाई का इंटू है, तो डब्लू का जो ऑर्डर है वह है एन क्रॉस थ्री और जो वाई का ऑर्डर है वह थ्री क्रॉस के, यानी यह पहले में नंबर ऑफ कॉलम्स और दूसरे में नंबर ऑफ रोज इक्वल है। इसका मतलब यह हुआ कि जो नया Matrix बनेगा उसका जो ऑर्डर होगा वह एन क्रॉस के का बनेगा। तो यहाँ पर मान लिया कि एक जो Matrix बना वह एन क्रॉस के का बना। तो फ्रेंड अब ए और ए दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, यानी पी वाई प्लस डब्ल्यू, तो पी वाई प्लस डब्ल्यू की जगह हम लोग लिख सकते हैं ए प्लस बी। तो ए का ऑर्डर है पी क्रॉस के और जो Matrix बी बना है उसका ऑर्डर है एन क्रॉस के। तो यहाँ पर ए दोनों जब जुड़ेंगे तो इसका मतलब दोनों सेम ऑर्डर के होंगे, यानी Matrix ए और Matrix बी का ऑर्डर समान होगा तभी आपस में जुड़ पाएंगे या घट पाएंगे। तो इसका ऑर्डर समान होने के लिए देखेंगे के के तो बराबर है, इस तरह से पी बराबर एन होना चाहिए। तो यहाँ पर दो कंडीशन मिला, एक के बराबर थ्री और एक पी बराबर एन। तो इस तरह से ऑप्शन ए करेक्ट हो गया। अब फ्रेंड आते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पर। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में कह रहा है कि यदि एन इक्वल टू पी तो Avyuh seven x minus five z की कोटि क्या है। तो फ्रेंड यहाँ पर जरा देखेंगे seven x minus five z की कोटि पूछ रहा है, इसका मतलब जो कोटि एक्स की होगी वही कोटि जेड की होगी और वही कोटि x seven x minus five z की भी होगी। तो फ्रेंड यहाँ पर जरा देखेंगे और लिखेंगे कि seven x minus five z की, की कोटि इक्वल टू यक्स की कोटि, यक्स की कोटि और इक्वल टू यही जेड की कोटि।
ये कोटियां बराबर होंगी। क्यों? क्योंकि देखेंगे प्लस माइनस करने पर कोटि पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। तो जो कोटि seven x minus five Z की होगी वही कोटि एक्स की भी होगी और वही कोटि जेड की भी होगी। तो फ्रेंड इसकी कोटि निकालना है, यहाँ पर एक्स की कोटि दिया हुआ है तो एक्स की कोटि जरा देखेंगे कि दिया हुआ है टू क्रॉस एन, और यहाँ पर जरा देखेंगे जेड की कोटि कितना है, तो जेड की कोटि है टू क्रॉस पी, यहाँ पर दिया हुआ है। तो फ्रेंड इसका मतलब यह हुआ कि जो seven x minus five Z की कोटि होगी वह टू क्रॉस एन होगी या टू क्रॉस पी। तो फ्रेंड ऑप्शन देखेंगे यहाँ पी क्रॉस टू है तो यानी यह ऑप्शन करेक्ट नहीं हो सकता, टू क्रॉस एन यह ऑप्शन करेक्ट होगा, एन क्रॉस थ्री ये सही नहीं हो सकता, और यहाँ पर पी क्रॉस एन है तो पी क्रॉस एन यह भी सही नहीं हो सकता। तो फ्रेंड इस तरह से आप क्वेश्चन नंबर 22 लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 का जो ऑर्डर आएगा वह टू क्रॉस एन का ही आएगा, ऑप्शन बी करेक्ट होगा।